नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel I S P C S academy में। मैं हूं आपका एजुकेटर मयंक मिश्रा और मेरे द्वारा जो पॉलिटी की सीरीज़ चलाई जा रही है तो उसी कड़ी का अगला वीडियो लेकर मैं आप सभी के सामने उपस्थित हूं। तो जो आज का हमारा जो टॉपिक है राज्य का महाधिवक्ता, छोटा सा टॉपिक है, इंपॉर्टेंट कभी-कभी क्वेश्चन कभी-कभार इससे पूछ लिया जाता है, लेकिन इससे चांसेस कम रहते हैं कि इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछा जाए, लेकिन पढ़ने की दृष्टिकोण से आपको सारी की सारी चीज़ें जो है इन्फॉर्मेशन देना जो है मेरा कर्तव्य है। तो इसी कड़ी में मैं आपके लिए जो है राज्य का महाधिवक्ता जो हमारा टॉपिक है इसको लेकर आज मैं आपके सामने उपस्थित हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं जो हमारा महाधिवक्ता का टॉपिक है। कल हम लोगों ने पढ़ा था भारत के महान्यायवादी को, और वो उसी से रिलेटेड है बिल्कुल, जैसे कि सेंटर पे महान्यायवादी होता है वैसे ही स्टेट लेवल पे महाधिवक्ता होता है। तो इसमें ज़्यादा डिफरेंसेस नहीं होते हैं। तो मैंने सोचा कि दोनों टॉपिक को साथ में पढ़ाया जाए तो थोड़ी सी अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी आप लोगों को, और थोड़ी सी सिमिलैरिटी जो होंगी वो भी आप अगर दोनों वीडियो साथ में देखेंगे तो आपको टॉपिक जो है अच्छे से समझ में आ जाएगा दोनों, तो ज़्यादा दिक्कत आपको नहीं होगी। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। तो जो राज्य का महाधिवक्ता होता है, आ, ये जो है इससे रिलेटेड जो आर्टिकल है आर्टिकल 165, तो आ, राज्य के महाधिवक्ता का उपबंध कहाँ पर किया गया, अनुच्छेद 165 में। ये क्वेश्चन एमसीक्यू फॉर्म में पूछा जा सकता है। और बात करेंगे कि यह राज्य का सर्वोच्च कानूनी अधिकारी होता है। जो महान्यायवादी होता था वो हमारा जो है कि पूरे देश का होता था सर्वोच्च कानूनी अधिकारी, और ये पर्टिकुलर राज्य का सर्वोच्च कानूनी अधिकारी होता है। तो चलिए अब हम लोग इस, इसकी नियुक्ति कैसे होती है और इसका कार्यकाल कितना होता है, चलिए इसको हम लोग देख लेते हैं। तो इसकी जो नियुक्ति होती है महाधिवक्ता की, तो नियुक्ति कौन करता है, इसका राज्यपाल करता है। और क-, किसकी सलाह पर, जो स्टेट गवर्नमेंट होती है उसकी सलाह पर जो है राज्यपाल, अ, जो महाधिवक्ता होता है उसकी नियुक्ति करता है। और जो है उस व्यक्ति में जो है योग्यता, योग्यता अच्छा उसमें क्या होनी चाहिए, तो उस व्यक्ति में जो उच्च न्यायालय हाई कोर्ट पे होता है उसके न्यायाधीश बनने की योग्यता होनी चाहिए। तो योग्यता क्या होनी चाहिए, हाई कोर्ट का जज बनने की योग्यता जिस व्यक्ति में होगी तो उसको राज्यपाल महाधिवक्ता के तौर पर नियुक्त कर सकता है। और बात करें कि संविधान द्वारा जो महाधिवक्ता के कार्यकाल, जो उसका कार्यकाल है उसको लेकर कोई भी, कोई भी निश्चित उपबंध नहीं किया गया है। और इसके अतिरिक्त संविधान में उसे हटाने का भी कोई भी वर्णन, देखिए ना तो उसका कोई कार्यकाल मतलब कंफर्म किया है हमारे संविधान ने, और ना ही उसे हटाने की कोई व्यवस्था हमारे जो है संविधान में दी गई है। तो जो कार्यकाल होता है वही सेम महान्यायवादी जैसा प्रोसेस होता है कि जब तक, जब तक करंट गवर्नमेंट होती है पावर में तब तक तो वो अपने पद पर बना रहता है। जैसे ही गवर्नमेंट चेंज होती है तो वो गवर्नमेंट, अ, जो अगली बनती है तो अपने हिसाब से महाधिवक्ता के पद को लेकर को सिफारिश करती है और राज्यपाल किसी दूसरे व्यक्ति को वो महाधिवक्ता के पद पर नियुक्त कर देता है।
तो बात करते हैं कि और हटाने की बात वही है कि या तो वो अपना त्यागपत्र भी दे सकता है और या जो है जो है उसको गवर्नमेंट के द्वारा उसको गवर्नमेंट किसको सिफारिश करेगी, राज्यपाल को, और राज्यपाल को उसको हटाना पड़ेगा। अब बात करते हैं कि वह अपने पद पर राज्यपाल के पश्चात पर्यंत बना रहता है। वही बात है कि जो राज्यपाल है हटाने हटाने की पावर राज्यपाल के पास में है, लेकिन किसकी, सरकार की सलाह पर। तो हम लोगों ने देख लिया कि कैसे नियुक्ति होती है और कैसे उसको हटाया जाता है और उसके कार्यकाल से रिलेटेड और योग्यता से रिलेटेड जो भी जानकारी थी वो हम लोगों ने देख ली। अब हम लोग बात करेंगे इसकी कार्य एवं शक्तियों की, कि जो महाधिवक्ता है वो क्या-क्या कार्य करता है और उसके पास में क्या-क्या पावर होती है। चलिए हम लोग देखते हैं। तो जो राज्य सरकार को विधि संबंधी जो होता है ऐसे विषयों पर सलाह दे जो राष्ट्रपति के राष्ट्रपति के द्वारा सौंपे गए हों, ठीक है। राष्ट्रपति नहीं, यहाँ पे राज्यपाल होना चाहिए, यहाँ पे गलती से मिस्टेक हो गया। देखिए राज्यपाल क्या होता है, जैसे कि राज्यपाल कोई कार्य होता है जो जो स्टेट लेवल पे जो हाई कोर्ट होती है, तो अगर उनसे रिलेटेड कोई भी मुद्दा उठता है तो उनको अगर राष्ट्रपति सलाह देने के लिए कहता है तो जो है महाधिवक्ता को सलाह देनी पड़ेगी। आगे बात करते हैं कि विधिक स्वरूप से ऐसे उन कर्तव्यों का पालन करें जो राज्यपाल के द्वारा सौंपे गए। राज्यपाल और भी कोई विधि संबंधी कार्रवाई जो है, के कार्रवाई विधि संबंधी अगर कोई कार्रवाई होगी, वही बात है कि जैसे कि अगर किसी व्यक्ति ने जो है अगर स्टेट गवर्नमेंट के खिलाफ में कोई केस कर दिया है तो उस मामले की सुनवाई जो है गवर्नमेंट की तरफ से कौन करेगा, स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से करता है महाधिवक्ता। तो ये बात है, ये उसका कार्य होता है, मेन यही कार्य होता है। और साथ ही साथ वो अपना निजी वर्क भी करता रहता है, क्योंकि उसका पद कोई गवर्नमेंट मतलब कि ऐसा तो है नहीं कि परमानेंट हो जाता है, तो इस वजह से वो अपनी साथ ही साथ प्रैक्टिस भी करता रहता है बीच में। लेकिन हाँ, कुछ ऐसे मामले होते हैं जहाँ पर उसको गवर्नमेंट से परमिशन लेनी पड़ती है, जैसे कि फौजदारी वाले जो केसेस होते हैं, जैसे कि महान्यायवादी को, को जो है पहले अनुमति लेनी पड़ती है, उसी तरीके से इसको भी लेनी पड़ती है। तो गवर्नमेंट से अनुमति लेने के बाद में ये फौजदारी वाले केस देखता है और दीवानी वाले केस तो ये देखता ही है। आगे हम लोग बात करेंगे कि आगे देखते हैं कि जो है उसे राज्य के किसी न्यायालय के समक्ष सुनवाई का अधिकार होता है, जो राज्य का यानी कि हाई कोर्ट लेवल या उससे नीचे लेवल का कोई न्यायालय है तो उसके समक्ष सुनवाई करने का अधिकार होता है। और इसके अतिरिक्त उसे विधानमंडल के दोनों सदनों, ठीक है, दोनों सदन, चाहे वो विधानसभा हो या फिर विधान परिषद या उस या कोई समिति हो अथवा उस सभा में जहाँ के लिए वह अधिकृत है में बिना मतदान बोलने व भाग लेने का अधिकार है। वही बात है कि जो विधानमंडल होता है जिसमें विधानसभा और विधान परिषद होती है, तो वो दोनों ही सदनों की जो मीटिंग्स होती है, जो उसमें वर्क किया जाता है, तो जैसे कि मान लीजिए किसी विधेयक पर बहस होनी है, ठीक है, तो बहस के मामलों पे वो बहस तो कर सकता है, बोल सकता है, अपने विचार रख सकता है, लेकिन वहाँ पे वोटिंग नहीं कर सकता। तो ये बात लिखी गई है संविधान में।
आगे हम लोग बात करेंगे कि आगे जो राज्य के महाधिवक्ता से रिलेटेड जो दो तीन आर्टिकल हैं इंपॉर्टेंट जिनसे क्वेश्चन बनने हैं, तो आप लोग उनको इनको जो है एक दो बार देख लीजिएगा तो आपको याद हो जाएंगे आसानी से। तो जो एक सौ पैंसठ में क्या आ गया है, राज्य का एक महाधिवक्ता होगा, ये बात कहाँ पे लिखी है, अनुच्छेद एक सौ पैंसठ में। एक सौ सतहत्तर में क्या लिखा है कि राज्य विधायिका के सदनों तथा इसकी समितियों से जुड़े महाधिवक्ता के अधिकार क्या क्या होंगे, जो अधिकार होंगे वो हम लोग अभी चर्चा कर चुके हैं, तो वो अधिकार जो है अनुच्छेद एक सौ सतहत्तर में लिखे हैं। एक सौ चौरानवे में क्या है, महाधिवक्ता की शक्तियाँ एवं जो विशेषाधिकार होते हैं तो उनका वर्णन कहाँ पे लिखा है, अनुच्छेद एक सौ चौरानवे में। तो जो हमारा राज्य, राज्य का महाधिवक्ता का जो टॉपिक है, छोटा सा टॉपिक, वो आज का आ, समाप्त होता है। तो उम्मीद है कि जितने भी क्वेश्चन आपसे राज्य के महाधिवक्ता से संबंधित पूछे जाएंगे तो इस वीडियो के माध्यम से उन क्वेश्चन को आप आसानी से हल कर लेंगे। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तो उम्मीद है कि आप लोगों को वीडियो पसंद आ रहे होंगे। अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करिए, और अगर पहली बार हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इसी तरह पॉलिटी की एक अगला टॉपिक लेकर मैं आपके सामने अगले वीडियो में उपस्थित होऊंगा।